नमेश्का दोस्तों तो क्यासे आप लोग आप में से बहुल दोगों ने मुझसे पूछा था कि Apple A10X चीप और Apple A11 चीप दोनोर प्रोसेसर में से कौनसे सबसे बहतारे तो चलिए इसलिए इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा यह दोनोल प्रोसेसर में से कौन सनसे भैतरे और अगर आप कॉई दीवाईस चुनना चाहेंग, तो आपको कॉनसा चुनना चाहएं चलिए शुरू करते आज का वीडियो बिना कोई बाग कबाइए और ये वीडियो शुरू करने से पहले आगार यह वीडियो को पसंद था तो एक लाइक देदेना, अगर वीडियो ना पसंद था तो एक दिसलाइक देदेना, तो चले शुरू करते हैं आज का वीडियो तो आपल एटेन और अचनी साथ के दोनों का प्रोसेसर आर्श पहंँ den. अपल एई एलेवं और यह प्रोसेसर तेन निय्म्म प्रोसाल प्रोसेसर प्रlerin 15. प्रोसेसर लेकिन 60 वहार भी नहीं आप नेक्स पिक्टर में देख सकते हे जो 10 नामीटर साइच का जो प्रोसेसर इसमें तर असल बहुत सारे छोटे छोटे-छोटे च्रांजिस्टर्स होता है आप एक कंपनी बाल के ओपर डिपेंड करता है कि एक 10 नामीटर चीप में कितने सारा बोड देगा तोब देख सकते एक सबसे ज्यादा ज्यादा चाहिस्टा Bowlे उसन कहा फ्र दोसितना ज्यादा ब téगए उसकितना ज्यादा свет चबड़न पर्फमेंच के मामले में और मेंन के पावार मैंनेजमेंट के बाद अब देख सकते ईद में क्यूँके नॉर्मल से बहुत ज्यादा ट्रांजिस्टर है इसका मदलाब ये प्रोसेसर काम करने के लिए थोड़ाता ज्यादा इलेक्रिसिटी यूज़ करेगा इसलिए Apple A11 में जो पावर यूज़ होता है बहुए 8W और Apple A10X में जो पावर यूज़ होता है बहुए 5W तो अब देख सकते हैं कि overall comparison में अगर हम पावर ये एफिशेंसी की बात करें तो A10X बेटारे अब हम देखते हैं दोनोर प्रोसेसर का कोर कॉर कॉन्पिगुरेशन अब हम देखते हैं दोनोर प्रोसेसर का मैक्सिमम राम सपोर्ट Apple A11 में single channel LPDDR4X RAM है जिसका speed है 2133MHz लेकिन Apple A10X में dual channel LPDDR4 RAM है जिसका speed है 1600MHz तो देख सकते हैं Apple A11 में नया generation RAM है लेकिन बहुँ सिंगल कोर है लेकिन जो speed बहुत ही ज्यादा है लेकिन Apple A10X में थोड़ा सा पूरारा generation RAM है लेकिन बहुत dual channel RAM है और speed भी बहुत ही काम है तो इसका मदा overall RAM performance में दोनोर प्रोसेसर बिल्कुल सेम होगा और क्योंके A10X में dual channel RAM इस्तेमाल होगा है इसलिए obviously इसका जो memory bandwidth यह भी ज्यादा होगा तो अब picture में देख सकते हैं A11 में जो memory bandwidth बहुत 34.1 GB per second और Apple A10X में जो memory bandwidth है बहुत 51.2 GB per second तो इसका मदा memory bandwidth के मामले में A10X obviously बेटर है तो Apple A11 और Apple A10X दोनोर प्रोसर का जो main जीज जो के graphics card आब हम उसके बार में बात कर लेते तो अब इस feature में देख सकते हैं Apple A11 में जो graphics card है वो है A11 Bionic GPU ए दरसल एक 3 core GPU है और Apple A10X में जो GPU वो है Imagination Company का PowerVR GT 7600 Plus और यह बला graphics card एक 12 core graphics card है तो obviously A10X का graphics card ज्यादा performance देना चाहिए इसका मैं आपको total 3 proof देखा हूँगा आप इस next picture में देख सकते है Apple A11 का जो graphics card का performance वो है 325 G Flops और Apple A10X का जो graphics performance वो है 364.8 G Flops यह जो number जितना ज्यादा होता है वो प्रोसर उतना ही ज्यादा texture प्रोसर कर सकता है इसका मादला performance का मादले में obviously A10X का graphics card बेटार है और आप next picture में भी देख सकते है Apple A11 का GPU score वो है 97,000 के आसपास और Apple A10X का GPU score वो है 1,51,000 के आसपास तो इसका मादला Apple A10 और Apple A10X GPU का अगराम comparison करे तो obviously यहाँ पर यह जो A10X का GPU है 100% बेटार है और अगर मैं दोनोर processor का raw CPU power की बात करूँ तो अब देख सकते है Apple A10 का Antutu version 8 में score 3,16,000 जो कि आगर कर iPhone X का score है और Apple A10X का Antutu version 8 में score 3,78,000 जो कि आगर कर iPad Pro 2 का score है वैसे Antutu में A10X का ज्यादा score करता है इसका एक रिजिन है मैं इसके बाद ही आपको बताता हूँ आप इस next picture में पहले देखिए यह दर असल पास्मार्ट CPU का scoring देखिए इस score में Apple A11 score करता है 4,34,000 लेकिन Apple A10X score करता है 3,77,000 यह जो मैंने पास्मार्ट score दीखिया है यह दर असल एक processor का बस CPU performance का दिखता है यह जब हम Antutu का score करते है उसमें ठोटल 4 चीजे हम देखते CPU, GPU, User Interface और Memory यह चारो चीज को मिला के A10X बेटर है लेकिन अगर हम बस CPU को पकरे जाजिक हम पास्मार्ट CPU score में देख सकते है तो अब यहां पर A11 बेटर है और सेंग चीज अब इस आकड़ी पिक्चर में भी देख सकते है यह दरसर Geekbench 4 का score है Apple A11 का Geekbench में single core में score है 4102 और multicore में score है 9935 और Apple A10X का single core में score है 3936 और multicore में score है 3454 तो पास्मार्ट score की तरह जो Geekbench score यह भी एक processor के बस CPU को हमें दिखाता है इसलिए बस CPU score के मामले में यहां पर भी Apple A10 जीच जाता है Apple के iPad इस्तेमल करता है इसे कारण के लिए क्योंकि कोई भी YouTuber Apple के iPhone से YouTube पे game stream नहीं करता है कि यह को सभी को बाता है कि Apple iPhone का graphics card Apple tablet से बहुत ही काम है तो उमीदे आपको समझ में आगया होगा कि आखरकार ए Apple A10X और Apple A11 ए दोनों processor के बीच में आखरकार क्या differences है तो आज का वीडियो इतियक उमीदे एक competition आपको परसद लाएगा फीचर में आपको एसे कौन-कौन से competition नहीं चाते मुझे नहीं जेका comment शेकर बताना मैं उसके बड़ वीडियो जरूर बनाऊँगा तो मिल के आगे वीडियो पर तरह तक stay tuned and always remember think positive be positive. Thank you